कि हेलो फ्रेंद्स आद को उर्श रपन मैं एब अब सभी को चोटे सेJack machine पसंद आता है तो सिबिये कर सकते हो मैंने हम इसी सिब मंगा यह schneller in निकालते हैं और देखते हैं इस스 के साल हमें घ्र के tubing लिखा हुआ और इसके बारे लिखा हुआ है और इसके बारे में हम ठोड़ा सा और ज्यादर जान लेते हैं यहाँ पर आप सब से उपर आप देख सेकते हो इसका बरांड का नाम लिखा हुआ है वंडर कट उसके बाद उसके नीचे में लिखा गया है यहां पर आप देख से तो बरांड का नाम हुआ है वंडर कट फिर उसके नीचे में इसका डायमेंशन है फिर उसके जस्ट नीचे में आप देखो निकालते हैं और इसके साथ हमें कौन-कौन सा से उसके बारे में जानते हैं और इसके डबे में आप देख सेकता हैं आप कुछ भी नहीं तो सबसे परले हम इसका carbon brush उठाते हैं हमाने पास यह दो carbon brush दिया गया है जब आप drilling को जाता यूज करोगे तो उसका carbon brush घिस जाता है तो उसे आप आसानी से इसे change कर सकते हो यह तिन यह जो तीन screw है इसे आप open करके आसानी से आप आप खुद से इसे चेंज कर सकते हो, फिर हमें दिया गया है एक डिल चक, यह जो डिल चक है, इसका मेन वर्क है, इसमें डिल बीट फिट होता है, और इसके उपर मेंशन किया गया है, 1.5 mm से लेके 10 mm टक का डिल बीट इसमें फिट होगा, और जब आप इसे रोटेट करोगे इसका जो मौथ है, वो कम और जादे होगा, तो इसे रोटेट करने से, कम और जादे करने से, आप जितना mm का डिल बीट चाहो, उतना mm का डिल बीट को आप इसे आसानी से फिट कर सकते हो, और उसके बाद यह जो डिल चक है, डिल बीट लगाने के बाद इसे डिल की की यहां पर हमें लंबा सा वायर मिल जाता इस डिलिंग मशीन के साथ तो चलते हम इस वायर का कॉलिटी पहले देख लेते हैं यह आप देखें इसे टच करने पर लगता है यह बहुत ही अच्छा क्वालिटी का वायर है और इस पर हम पढ़ने के कोशिश करते हैं इसमें लिखा गया है 300-500 वोल्ट यानि की साथ इसमें 300 वोल्ट से 500 वोल्ट तक का इसमें हम सप्लाय दे सकते हैं यह आसाने से वर्क करेगा आप इस डिलिंग मशीन को उपर देखो सबसे उपर लिखा हुआ है मेड फोर इंडिया यानि की इंडिया के लिए बनाया गया है या फिर इंडियाम बना होगा डिलिंग मशीन का मेडेटाब भाता है इक घर पर अडोर पर यह त्यश्क ऊपर है कि अंडियाम बनाया है और इसकी आप फैंडियाम बनाया है देखकते है और अच्य कॉल किया है और आप इसे दोनों हाच से पंसक्ति उच्छ कर सकते हो में तो drilling मश resignation को दोनों हाच से यूज करने के लिए है लेकिन कभी-कभी हमें एक हाच से भी त हुझ करना प्रसकता है इसलिए छोटा हम जोटा डृलिंग मसीन बनाया गया है एक हाथ से यूज करने के लिए तो चलिए आप हम इसमें पापर सप्राइज देते हैं 220 वोल्ट का और इसे हम रूटिट करके देखते हैं इसमें इसके सौंड का क्वालिटी कैसा है ज्यादे नौइज करता है या फिर नहीं करता है मेरे पार डिल भी इतन अतले चिद कर सकते हो क्योंकि इसमें हमर भी नहीं है यह प्लेंटरिलिंग मसीन है और इसके स्विच में एक लौग का फिचर दिया गया जब हमें डिलिंग मसीन को ज्यादा देर तक यूज करना होता है तब आप इसे लौक कर सकते हो इस स्विच को ओन करके जब हम इस लंबे लंबे समय तक यूज़ करने के लिए बनाया गया क्योंकि आपका उंगली दुख जाएगा इसलिए आप इसे लोग करके आप इसे ज्यादा दिर तक यूज़ कर सकते हो इस डिलिंग मशीन को हम आउन कर देते हैं और लॉक कर देंगे तो यह कॉंट्टिनुएस आप जितना एमिम को होल करना चाहते हो उससे जादे एमिम का होल हो जाएगा इसलिए यह इसमावनली मसेश्या है और यह अच्छा वर करेगा मैंने आपको इस डिलिंग मशीन के हर एक चीज के बारे में बता दिया यदि आपको यह डिलिंग मशीन पसंद आता है तो आप इसे बाय कर सकते हो और यह जो डिलिंग मशीन है मेंली स्माल वर के लिए बनाया गया है छोटा वर के लिए बनाया गया है और इसे आप लकरी म तो आसानी से यूज कर सकते हों यदि आपको मेरे वीडियो फसंद आता है मेरे वीडियो को सिखने को मिलता है आप मेरे वीडियो को लाइक करके मुझे सपोर्ट कर सकते हो धन्यवाद